कोरोना काल के दर्द के बीच केजरीवाल ने अपने शीश महल पर 45 करोड़ रुपए का खर्च किया। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के सिविल लाइन स्थित सरकारी आवास की नवीकरण में किए गए खर्च पर बीजेपी और आम आदमी पार्टी आमने सामने हैं। क्यों हो रही है इस बात की चर्चा, चलिए आपको बताते हैं विस्तार से। नमस्कार, मैं हूं खुशबू वर्मा, आप देख रहे हैं NAZAR TODAY. बीजेपी ने दिल्ली के सीएम की ओर से अपने आवास पे कथित तौर पे 45 करोड़ रुपए खर्च करने को लेकर उन्हें शाही राजा बताया है, जिस पर पलटवार करते हुए आम आदमी पार्टी ने कहा है कि ये घर 80 साल पुराना है और ये सुरक्षित नहीं रह गया था, इसलिए उसको दोबारा से बनवाने की जरूरत थी। बीजेपी का आरोप है कि टैक्स भरने वालों के पैसे से अरविंद केजरीवाल ने 45 करोड़ रुपए अपने आवास पे खर्च किए। दिल्ली विधानसभा में विपक्ष के नेता रामवीर बिधूड़ी ने केजरीवाल को शाही जीवन बताने वाला राजा बताया और उनके इस्तीफे की मांग भी की है। बिधूड़ी ने कहा, जब दिल्ली कोविड की चपेट में थी तो दिल्ली के मुख्यमंत्री करोड़ों का खर्च करके अपने घर को सजा रहे थे। साल 2013 में कहते थे सरकारी घर, सुरक्षा और सरकारी गाड़ी नहीं लेंगे, लेकिन यहाँ तो उन्होंने घर को सजाने के लिए 45 करोड़ का खर्च कर दिया। हाल ही में एक रिपोर्ट सामने आई है कि दिल्ली के सीएम ने अपने घर के नवीकरण पर लगभग 45 करोड़ का खर्च किया है। आम आदमी पार्टी का कहना है कि ये घर मुख्यमंत्री का अपना घर नहीं है, बल्कि सरकारी आवास है और ये खर्च सरकारी संपत्ति पर किया गया है। आम आदमी पार्टी ने बयान जारी कर कहा, ये घर जर्जर हालत में थी, इसे साल 1942 में बनाया गया था। यहाँ 3 हादसे हुए। सीएम की माता-पिता के कमरे की छत गिर गई, सीएम की बेडरूम की छत गिरी हुई थी और उनके दफ्तर की छत भी गिर गई। सार्वजनिक कार्य विभाग ने ये सुझाव दिया कि घर को दोबारा से बनाया जाए। उसके बाद पीडब्ल्यूडी ने आकलन किया और ऑडिट के ऑर्डर दिए गए। इस ऑर्डर रिपोर्ट में नया घर बनाने की सलाह दी गई। खर्च का एक बजट बना और उससे वित्त विभाग ने मंजूरी दी। अधिकारियों का कहना है कि सीएम के घर पर 30 करोड़ रुपए खर्च किए गए और बाकी के पैसे सीएम आवास के कंपाउंड में स्थित उनके कैंप ऑफिस में लगाए गए। पीडब्ल्यूडी दस्तावेजों के अनुसार सीएम के आवास में काम कराने की पहली मंजूरी 1 सितंबर 2020 को दी गई थी। इसमें बिजली के काम और एक ऑटोमेटिक फायरिंग अलार्म सिस्टम के साथ आरसीसी फ्रेम का काम शामिल था। दूसरी मंजूरी मई 2021 में एक मॉड्यूलर किचन, लॉन्ड्री और पेंट्री आदि बनाने का मरम्मत कराने के लिए दी गई थी। इसके बाद अक्टूबर 2021 में आवास के कैंपस में सिविल काम के लिए मंजूरी दी गई। दिसंबर 2021 और जून 2022 में फिर बजट दिया गया। पीडब्ल्यूडी के दस्तावेजों में इस रिनोवेशन से जुड़ा जो ब्यूरो दिया गया, इसके अनुसार सिविल के अलावा आवास पर बिजली, प्लम्बिंग के काम, अलग-अलग स्मार्ट लाइन के लिए वोल्टेज फिक्सर, एनर्जी सफिशिएंट 80 पंखे, एक डब वेटर लिफ्ट यानी कि खाना पहुंचाने वाले लिफ्ट, 23 पर्दे शामिल है। आम आदमी पार्टी का कहना है कि इस खर्चे को बाकी सरकारी प्रोजेक्ट पर होने वाले खर्चे के साथ तुलना करके देखनी चाहिए। पार्टी ने यह कहा, प्रधानमंत्री के नए घर पे चार सौ सड़सठ करोड़ रुपए खर्च किए जा रहे हैं, जबकि सेंट्रल विस्टा की वास्तविक लागत 20,000 करोड़ रुपए अंकित की गई है। सात आरसीआर को भी रिनोवेट कराने में उन्यासी करोड़ रुपए लगाए गए थे। एलजी के बीते कुछ महीनों में अपने घर के रेनोवेशन में 15 करोड़ रुपए खर्च किए गए। बीजेपी इस मुद्दे को इसलिए उठा रही है क्योंकि वह असली मुद्दे से जनता का ध्यान भटकाना चाहती है। जिस तरह बीजेपी आम आदमी पार्टी पर लगातार हमलावर है, वहीं विपक्ष के कई नेता इसे जम्मू कश्मीर के पूर्व सत्यपाल मलिक के बयानों से ध्यान भटकाने का प्रयास कर रही है। तो क्या एक जनप्रतिनिधि अपने आवास पे कितना खर्च करे, इसको लेकर भी एक मापदंड होनी चाहिए, क्योंकि ये पैसा देश की जनता का है। आरोप प्रत्यारोप का दौर है। इस विषय में आपकी क्या प्रतिक्रिया है, कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।